Good evening, everybody. A very good evening to all of you, बच्चों. We are back with the episode number 6 of Pathfinder series. और इस बार ये कोई आम एपिसोड नहीं है, इस बार ये बात करेंगे यहाँ पे ऐसी प्रॉब्लम की जो मेरे हिसाब से सभी बच्चों के साथ होती है कि सर हमें Exam Phodna hai, हमें ये क्लियर है, जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं इसमें मचाना है, लेकिन ना सर एक दिक्कत है कि time table यार फॉलो नहीं हो पा रहा सर, क्या करें, time table कैसे फॉलो करें। तो इस बारे में बात करेंगे, बहुत ही बढ़िया वे में छोटा सा वीडियो होने वाला है, तो बेटा लाइक जरूर कर देना और सबके साथ शेयर कर देना ताकि मैक्सिमम बच्चों तक ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन पहुंचे। तो इससे पहले हम शुरू करें, let me introduce myself. मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त ankit goyal, जिसका गेट के अंदर दो बार ए I R one रहा है, प्रेसिडेंट की तरफ से गोल्ड मेडल मिला है। जब मेरा ग्रेजुएशन पूरा हुआ, आज तक दो लाख से भी ज्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं फॉर गेट एंड ESE, और मैं अभी unacademy में एज अ डायरेक्टर वर्क कर रहा हूं फॉर गेट डिपार्टमेंट। अब मेरे बारे में ये सारी बातें आप जानते होंगे, लेकिन मैटर क्या करता है? मैटर करता है कि unacademy टीम का मिशन और विजन क्या है। मिशन और विजन सिर्फ एक है, बच्चों तक मैक्सिमम नॉलेज पहुंचाना है in the easiest manner possible, in the most interesting way, और जिन बच्चों के पास रिसोर्सेज नहीं है उन्हें एनेबल करना है कि वो भी एग्जाम क्रैक कर पाएं with the top most rank. इसके लिए इनिशिएटिव के बाद इनिशिएटिव आते जाते हैं on not only on YouTube but also on the Unacademy app. तो इसीलिए बच्चों unacademy ऐप होना अनिवार्य है और उसमें कोई भी फ्री इनिशिएटिव को अनलॉक करो simply by using the code Ankit ESE. बहुत सिंपल है। चलो तो आ जाते हैं यार। अब आप लोग भी बेटा कुछ ऐसा शेड्यूल बना लेते होगे कि संडे को क्या करना है, मंडे को क्या करना है, एक तारीख को, दो तारीख को, तीन तारीख को। अक्सर हम लोग ऐसा शेड्यूल बना लेते हैं और सिर्फ शेड्यूल ही नहीं बनाते बल्कि उसमें हम टाइम भी सोच लेते हैं, यार सुबह ना सात बजे उठूंगा, आठ बजे से पढ़ने बैठूंगा, फिर ना मैं एक काम करूंगा ना बारह बजे तक पढ़ता रहूंगा, फिर मैं ब्रेक लूंगा और फिर ना मैं लंच करके ना दोबारा से बैठ जाऊंगा यार दो बजे से ना, फिर तो उठूंगा ही नहीं एकदम। तो बेटा इस तरह के शेड्यूल आए दिन हम लोग बनाते हैं, लेकिन शायद एक हफ्ता भी कंसिस्टेंटली फॉलो नहीं कर पाते। उसका रीजन क्या होता है? उसका सबसे प्राइमरी रीजन है कि आपका शेड्यूल बहुत एम्बिशियस होता है। शेड्यूल एम्बिशियस होता है, कमिटमेंट उतना सॉलिड नहीं होता है। तो जब इतना तगड़ा एक शेड्यूल हम बना लेते हैं तो हमें प्रॉब्लम तो आनी आनी है, क्योंकि अब उसे फॉलो कैसे करें, वो कमिटमेंट कहां से लाएं। एक पीस ऑफ पेपर पे हमने लिख तो लिया कि हमें करना क्या है, लेकिन इसे करें कैसे, वो जिगर, वो कमिटमेंट, वो डेडिकेशन कहां से आएगा, वो एक प्रॉब्लम है। ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है बेटा शेड्यूल फॉलो करने वालों के लिए।
अब क्या होता है, शेड्यूल follow nahi hota, ठीक है, बैकलॉग बढ़ती जाती है, भैया ये भी बच रहा है वो भी बच रहा है, ये तो आज करना था, ये तो कल करना था, अभी तो सबका सब पेंडिंग है। तो क्या होता है, इवेंचुअली हम लोग बहुत ज्यादा डिस्टर्ब, बहुत ज्यादा डिप्रेस हो जाते हैं, बिल्कुल ही पढ़ने का मन नहीं करता। मैं बताऊं, मेरे साथ कभी-कभी बेटा ऐसा होता था कि जब मेरे पास बहुत ज्यादा वर्कलोड आ जाता था ना, तो मैं सोचता था यार अब तो कुछ हो ही नहीं पाएगा, और मैं सो जाता था। मतलब उल्टा इफेक्ट होता था, रैदर देन कि मैं उस समय पे और डेडिकेटेडली और कमिटेड वे में काम करूं, मुझे लगता है छोड़ो यार सब, अब तो कुछ होना नहीं है, चलो रेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसा मैं मानता हूं बहुत सारे बच्चों के साथ प्रॉब्लम होगी कि यार एकदम मतलब माइंड इतना हैवी हो जाता है, इतना ज्यादा बर्डन फील होता है ना शोल्डर्स पे कि अब करें तो करें क्या यार, नहीं हो पा रहा ना फॉलो, फिर एक नया शेड्यूल, फिर वही कहानी दोहराई जाती है। तो बेटा ये कहानी day by day, week by week repeat होती रहती है, लेकिन time table से ना हमें प्रोग्रेस नहीं मिलती है, हमें प्रोग्रेस नहीं मिलती है। तो अगर हम बात करें बेटा, इस तरह का बर्डन आपके ऊपर भी बढ़ता जाता है, किताबें, नोट्स, असाइनमेंट, जाने क्या-क्या पेंडिंग होता है। सोचा था भैया इस सब्जेक्ट की किताब पर डालेंगे, वो भी रह गई। सोचा था इतने क्वेश्चन लगा लेंगे, वो भी रह गया। तो ये बेटा time table ना फॉलो हो पाने के रीजंस हैं। अब ऐसा क्या हो सकता है जो कि आपको सक्सेसफुल बना दे, ऐसा आप क्या कर सकते हो? देखो इसके दो तीन सोल्यूशन देता हूं। पहला सोल्यूशन, पहला सोल्यूशन ये बेटा कि आप डेली ना ये ना सोचते हुए कि कितने घंटे डेडिकेट करने, सबसे पहली बात ये सोचो डेली क्या टारगेट अचीव करना है। आपका एक डेली का टारगेट होना चाहिए। जैसे मैं अपना टारगेट रखता हूं कि आज मुझे इतनी क्लासेस प्लस पे लेनी है, इतना स्पेशल पे कंटेंट देना है और इतना यूट्यूब पे देना है, इतने मुझे लर्न इंजीनियरिंग के वीडियोस बनाने, इतना मुझे pathfinder का बनाना है। इस टाइप का मेरा डेली का एक टारगेट होता है जिसको अचीव किए बिना मैं नहीं सोऊंगा। इट डजेंट मैटर। देखो लाइव सेशन की बात अलग है बेटा, जब मैं लाइव आता हूं तब तो मैं पढ़ा ही रहा हूं, लेकिन रिकॉर्डेड वीडियोस का भी ना मेरा डेली टारगेट है। मैं एक एक्सेल शीट अपने लिए मेंटेन करता हूं कि भाई आज के दिन में कितना काम होना है, और अगर वो बैकलॉग में चला गया, मैं ये नहीं कहता कि मैं परफेक्ट हूं, मेरा बैकलॉग नहीं होता, होता है, किसी दिन कोई वीडियो बनानी होती है, मिस हो जाती है। अब लेकिन बेटा मैं ये मेक श्योर करता हूं कि अगले दो दिन में मैं उसे कवर अप करूं। जब तक नहीं कर लेता ना तो अंदर से वो चुल रहती है, अंदर से वो इरिटेशन रहती है कि मैं पीछे चल रहा हूं, मुझे उसे कवर अप करना है, मुझे उसे कवर अप करना है। और मैं तब तक मेहनत करता हूं जब तक मेरा माइंड और बॉडी मुझे जवाब ना दे दे कि भाई अब नहीं हो पाएगा, दैट इज द मैक्सिमम, तब तक मैं मेहनत करता हूं। ये तो हुआ पहला सोल्यूशन, टारगेट रखो। और टारगेट सर डिसाइड कैसे होंगे, चलो इस पे भी मैं बताता हूं। टारगेट के लिए क्या होता है ना, सबसे पहले ये कैलकुलेट करो कि कितने दिन हैं आपके टारगेटेड एग्जाम के अंदर। आईआईटी की तैयारी कर रहे हो, नीट की, गेट की, यूपीएससी की, कितने दिन हैं।
अब उन दिनों में कितना सिलेबस है, अब इस सिलेबस को स्ट्रैटेजिकली डिवाइड कर लो डेज में। पहले डिवाइड करो मंथ में। अगर मान लो छह महीने बचे हैं एज एन एग्जाम्पल, आपको बारह सब्जेक्ट कवर करने हैं, तो आपने सोचा यार हर महीने ना तीन तीन सब्जेक्ट करता हूं, चार महीने में कर लूंगा, दो महीने मेरे पास रिवीजन और टेस्ट सीरीज के लिए बच जाएंगे। अब आपने स्ट्रेटेजिकली डिवाइड कर लिया कि जुलाई मंथ में क्या होगा, अगस्त में क्या होगा, September में। अब आपके पास ये टारगेट आ गया। अब मंथ से आओ वीक पे। अगर एक सब्जेक्ट में मान लो पांच यूनिट्स हैं तो आपने उन्हें डेज में डिवाइड कर दिया, फर्स्ट यूनिट इतने दिन, सेकंड यूनिट इतने दिन, थर्ड यूनिट इतने दिन। अब और छोटे लेवल पे आ गए। अब आ जाओ डेली टारगेट पे। अगर एक यूनिट को पांच दिन दिए तो कितना कितना कवर करना पड़ेगा, हो गया, हो गया डेली टारगेट, है ना। तो इस टाइप से बेटा इस एक्टिविटी में आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम आधे से एक घंटा लगेगा, लेकिन इट इज वेरी प्रोडक्टिव, क्योंकि आपको ना आपका लक्ष्य दिखने लगता है, आपको ये दिखने लगता है अगर इतना फॉलो कर लूं तो मैं अपने टारगेट तक पहुंच जाऊंगा। पहली चीज तो ये। दूसरी चीज कि कुछ स्लॉट दिन के फिक्स होने चाहिए जिनके अंदर आप पढ़ाई करोगे। अब सर यही तो समस्या है, यही तो नहीं हो पाता ना। बिल्कुल बिल्कुल सही सोचे हो, लेकिन बेटा क्यों नहीं हो पाता ना, क्योंकि आप अकेले पे डिपेंडेंट होते हो। लेकिन अगर आप यही टारगेट ग्रुप में कर दो, मान लो आपने और आपके फ्रेंड ने मिलके एक शीट बना ली, एक टारगेट बना लिया बढ़िया से, ठीक। अब आप लोगों ने डिसाइड किया कि यार आज ना मुझे एक्स वाई जेड चैप्टर पढ़ना है सुबह नौ से बारह के बीच। अब एक प्रॉब्लम हो गई यहां, अब अगर आपने स्किप किया ना तो आपको एक डर है कि आपका दोस्त कर ले जाएगा, और अगर वो कर ले गया तो आप पीछे रह जाओगे। तो बेटा आपने ना अपने ऊपर एक हर्डल डाल लिया कि अब मैं पीछे नहीं रह सकता वरना मुझसे आगे दूसरा दोस्त निकल जाएगा। तो इस तरह से कुछ स्लॉट आप फिक्स रख सकते हो जिनके अंदर बेसिक बेसिक चीजें करनी है, बाकी कुछ एक चीजें वेरिएबल रख सकते हो। जैसे मान लो टाइम बच गया, चलो भाई दस क्वेश्चन इस चीज के लगा लेते हैं, उस चीज के लगा लेते हैं, ये वेरिएबल रखो, लेकिन जो डेली टारगेट डिसाइड किया उसे फिक्स स्लॉट में डालो। अब देखो क्या होता है, कोई भी आदत बनने में बीस से पच्चीस दिन या आइडियली बोला जाता है इक्कीस दिन लगते हैं। तो बेटा किसी भी तरह से अगर ये काम इक्कीस दिन हो गया उसके बाद इजी लगने लगेगा। देखो मैं जो प्लस पे क्लास लेता हूं मैं सुबह सात बजे लेता हूं और पिछले डेढ़ साल से ले रहा हूं। मेरे लिए भी बेटा इनिशियली टफ था, मेरे लिए भी बहुत दिक्कत होती थी उठने में, लेकिन जब ये रिचुअल में आ गया ना, हैबिट में आ गया, तो अब मुझे उससे बेटर टाइम ही नहीं लगता प्लस की क्लास लेने का। सेम वे में आपको शुरुआत में दिक्कत होगी, लेकिन बेटा ये हमेशा ध्यान रखना ये दिक्कत टेम्परेरी है, ये विद टाइम चली जाएगी। तो अगर आपने कुछ दिन स्ट्रगल कर लिया और इसको हैबिट में ले आए तो आगे एफर्टलेसली आप काम करते रहोगे। मैं हमेशा इसीलिए क्या करता हूं, मेरी क्लासेस के स्लॉट ना फिक्स रखता हूं। शुरू शुरू में दिक्कत आती है, कुछ एक हफ्ता, दस दिन, पंद्रह दिन मुझे दिक्कत आती है, but after that it becomes very very smooth. इसीलिए मैं उन्हें ना बार बार चेंज नहीं करता स्लॉट्स को, मैं कोशिश करता हूं एक ही स्लॉट में कंसिस्टेंट रहूं।
तो अगर मैं कंसिस्टेंट हूं तो मेरी बॉडी उस चीज के हैबिचुअल हो जाएगी, मेरा माइंड हैबिचुअल हो जाएगा। जैसे ही घड़ी में उतना टाइम होगा, my body and my mind will tell me that I have to do something. अब देखो रिसेंटली मेरा एक छह बजे का लेक्चर मिस हो गया due to some technical error. उस दिन यार मेरी जो क्लास होती थी ना छह से साढ़े सात, तो वो मुझे साढ़े सात बजाने मुश्किल हो गए, क्योंकि जब मैं क्लास में होता था तो वो डेढ़ घंटा बहुत स्विफ्टली जाता था। अब मैं घर पे बैठा था, क्या करता क्या नहीं करता, कैसे टाइम स्पेंड करता, उसमें मेरा बहुत वक्त मुझे लगा धीरे धीरे चल रहा है। ये होता है पावर ऑफ हैबिट। तो एक बार हैबिट में कोई चीज आ गई ना, फिर एफर्टलेसली होगा। बस हैबिट बनाने तक बेटा स्ट्रगल कर लो, तो ये दिक्कतें आपके लिए टेम्परेरी हैं, ये इवेंचुअली हट जाएंगी। तो ये दो चीजों पे काम करो, टारगेट्स और स्लॉट्स। स्लॉट्स अपने एक ग्रुप के अंदर बांटो, ऐसा नहीं साथ बैठ के पढ़ो ना, वो कभी मत करना, फिर पढ़ाई के अलावा सब कुछ होगा, बस पढ़ाई नहीं हो पाएगी। लेकिन पढ़ाई करो, इंडिविजुअल टारगेट सेट करो और ये कोशिश करो कि you are the first one to achieve those targets. अगर कोई दोस्त जिस जो आपके बहुत करीब है उससे कंपीट करोगे ना, तो आपका माइंड आपको कंपेल करेगा पढ़ने के लिए। क्योंकि देखो जो हमें, जिसको हम ज़्यादा जानते नहीं, अगर देखो आप मुझे बहुत ज़्यादा नहीं जानते, आप मुझसे कंपीट नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपको वो मोटिवेशन ही नहीं मिलेगा। It doesn't matter कि whether you win against me और लूज। लेकिन बेटा जो लोग हमारे बहुत करीब होते हैं ना, उनसे पीछे रहने में ना माइंड के अंदर एक छोटा सा इश्यू हो जाता है, यार इसके, इससे पीछे नहीं रह सकता, बड़ी बेइज्जती वाली बात हो जाएगी। ऐसा दिमाग ना ईगो पे लेने लगता है, और जब आप कोई चीज ईगो पे ले जाते हो ना तो आप कर दिखाते हो फिर वो चीज, क्योंकि दिमाग ऐसी चीज है ना, वो ईगो को हर्ट नहीं होने देगा, सब कुछ करेगा ego but first and foremost important है। तो इसीलिए कुछ ऐसा हर्डल डाल लो कि आपके अंदर कोई ऐसा इंसान जिसको आप बीट करना चाहते हो, जिससे आप हमेशा आगे रहना चाहते हो, उसके साथ मिलके रूटीन बना लो। अब अगर वो मेहनत करेगा तो आपका माइंड खुद कंपेल करेगा, भाई उससे ज्यादा मेहनत करनी है वरना तू पीछे रह जाएगा। तो इस टाइप से आप जो स्लॉट्स डिसाइड किए हो ना वो फॉलो भी कर पाओगे। तो बेटा मुझे बताना जरूर कमेंट सेक्शन में अगर मेरी कोई भी एडवाइस काम आए, और वीडियो अच्छी लगी हो तो बेटा लाइक जरूर करना और अपने सभी फ्रेंड सर्कल में शेयर करना, और अभी से लग जाओ टारगेट बनाने में, और कोशिश करो कि जैसे चार या पांच दिन बाद इस प्रोसेस में आप लोग आ जाओ और इसको फॉलो करो। पंद्रह बीस दिन करोगे उसके बाद दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। और आप लोगों के लिए एक इंफॉर्मेशन बेटा, मेरा मशीन का कोर्स स्टार्ट हो गया है प्लस पे, तो जिन बच्चों को भी मेरे साथ मशीन कवर करना है वो लोग लाइव आ सकते हैं प्लस पे, जल्दी से ज्वाइन कर लो यूजिंग कोड अंकित ESE। Daily मैं चार घंटे का कंटेंट डिलीवर कर रहा हूं। इन चार घंटे में हम लोग अगस्त एंड तक मशीन को वाइंड अप कर देंगे, जिसके बाद आपसे मशीन के सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, क्योंकि मेरा टारगेट है हजार से ज्यादा क्वेश्चन कराने का। और बेटा प्राइजेस बढ़ने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई से, इसीलिए इमीडिएट ज्वाइन करें ताकि मिनिमम प्राइजेस में ज्वाइन कर पाएं। और आप जानते हो ज्वाइन करने के लिए कोड लगाना है Ankit ESE without any space, और ये ना सिर्फ आपको दिलाएगा टेन परसेंट डिस्काउंट बल्कि मेरी पर्सनल गाइडेंस भी, ठीक है। तो मैं कोड लिखे दे रहा हूं बेटा आप लोगों के लिए, आपको याद रखना है कोड अंकित ESE, ठीक है। इस कोड से आप लोग unacademy ज्वाइन कीजिए।
और मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़े रहना बेटा, जहां डेली क्यू एंड ए मिलता है आपको। इसके अलावा आपको नोट्स मिलते हैं और सभी लेक्चर के नोटिफिकेशन भी मिलते हैं, ठीक है। सो थैंक यू एवरीबॉडी। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपकी तैयारी में मददगार साबित होगी। लाइक शेयर जरूर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है, और वो बेल आइकन दबा देना ताकि नोटिफिकेशन आता रहे। तब तक ऐसे ही बेटा आग लगाते रहो, तबाही मचाते रहो। Let's crack it.